नमस्कार, मैं vaibhav mishra, medical and psychiatric social worker, mental health counsellor. दोस्तों, anxiety का सामना कर रहे बहुत सारे लोग जिन्हें heart attack ka dar सताता रहता है, उनका अक्सर ही ये प्रश्न होता है कि हमें heart attack ka dar क्यों सताता है, हम यह समझ नहीं पा रहे हैं। हम नहीं चाहते हैं इस बारे में विचार करना, सोचना, परंतु उसके बावजूद भी हमारे मन में रह रह करके heart attack ka dar उठता है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं बहुत ही सरल शब्दों में आपको ऐसे कारण के बारे में बतला रहा हूँ जो कि heart attack के डर की मुख्य वजह है। दोस्तों, जब भी anxiety का स्तर बढ़ता है तो हमारी बॉडी का एक सिस्टम है जिसे हम कहते हैं फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स, वो एक्टिव हो जाता है। बहुत ही सरल शब्दों में समझें तो फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स हमें खतरों से बचाने की एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है। यानी कि जब भी हमारे सामने कोई खतरा होता है तो हमारा दिमाग बहुत तेज़ी के साथ प्रतिक्रिया देता है ताकि हम उस खतरे से खुद को बचा सकें। अगर हम अपने विकास को ठीक ढंग से समझें तो इस फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स की हमारे जीवन में बहुत ही बड़ी भूमिका रही है, क्योंकि इंसान पहले जंगलों में रहता था और जब वह जंगलों में रहता था तो उसे जंगली जानवरों से बचना पड़ता था, इसलिए दिमाग को बहुत तेज़ी के साथ खतरे के प्रति प्रतिक्रिया देने की आवश्यकता होती थी। अगर दिमाग तेज़ी के साथ खतरों के प्रति प्रतिक्रिया नहीं देता तो शायद आज हम जिंदा नहीं होते। तो फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स का काम होता है कि वह खतरे के प्रति तुरंत सचेत करे। जब flight and fight response active होता है तो दिमाग पूरे शरीर के अंदर एक तरीके से आप कह सकते हैं तनाव के स्तर को बढ़ा देता है। कई तरीके के तनाव पैदा करने वाले केमिकल्स बढ़ने लगते हैं जो कि डिमांड करते हैं अतिरिक्त ऊर्जा की। इस दौरान दिल को तेज़ी से धड़कना होता है ताकि वह शरीर की महत्वपूर्ण बड़ी मांसपेशियों में ऑक्सीजन युक्त ब्लड को पहुंचा सके। इसके लिए फेफड़ों को ज़्यादा तेज़ी के साथ काम करना पड़ता है, ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है। इस तरीके से दिल और फेफड़े बहुत तेज़ी के साथ दिमाग के द्वारा दिए गए दिशा निर्देश का पालन करते हुए खतरे से एक इंसान को बचाते हैं। एक उदाहरण से इसे समझ लेते हैं कि मान लीजिए आप रास्ते पे जा रहे हैं और एकाएक आपके तरफ एक कुत्ता दौड़ने लगता है, तो जैसे ही आपके तरफ कुत्ता दौड़ेगा, आपका दिमाग उस खतरे को भांप लेगा, वह तेज़ी से स्ट्रेस हार्मोन को बॉडी में सिक्रेट करेगा और जैसे ही स्ट्रेस हार्मोन का सिक्रेशन होगा, आपके फेफड़े ज़्यादा ऑक्सीजन बॉडी के अंदर पहुंचाने लगेंगे, आपका दिल तेज़ी से धड़कने लगेगा और ऑक्सीजन युक्त ब्लड उन बड़ी मांसपेशियों तक फैल जाएगा जिससे आप तेज़ी के साथ दौड़ सकें और उस खतरे से खुद को बचा सकें। यह तो हो गई बात उन खतरों से बचने की जो कि वास्तविक हैं, परंतु समस्या यह है जब किसी पर्सन को anxiety की समस्या होती है तो उसके सामने वास्तविक खतरा नहीं होता है, बल्कि अधिकतर समय उसके मन में चिंता युक्त विचार और भविष्य की चिंताओं के वजह से खतरा होता है, या पास्ट में जो घटना हो चुकी है उसी से संबंधित विचार चलते रहते हैं और लगता है भविष्य में कभी कोई ऐसी घटना ना हो जाए, उसके चलते anxiety का स्तर बढ़ता है। और समस्या यहीं पे है दोस्तों कि जब कोई खतरा नहीं होता है और फिर भी एक इंसान को खतरा महसूस हो रहा होता है, तब फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स बार-बार एक्टिव होता है। और जब फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स बार-बार एक्टिव होता है तो एक इंसान बहुत अधिक असहज महसूस करता है, क्योंकि उसे पता है कि उसके सामने कोई भी खतरा नहीं है, परंतु किसी परिस्थिति के बनने पर जिसको वो कहीं ना कहीं पास्ट मेमोरी से जोड़ पा रहा है और उसे लग रहा है कि ये खतरा है, उस दौरान flight and fight response active होने के चलते पूरी की पूरी प्रक्रिया वैसी ही होती है जैसी वास्तविक खतरे के आने पर होगी। और जब यह प्रक्रिया लगातार लगातार चलती रहती है, बिना वजह समय समय पर flight and fight response active होता रहता है, तो उस स्थिति में anxiety का सामना कर रहा इंसान बहुत अधिक परेशान होता है। अचेतन मन में दबी हुई भावनाएँ, अचेतन मन में दबे हुए अनुभव जो कि बार-बार चेतन अवस्था में आ कर के एक इंसान को परेशान करते हैं, डर को पैदा करते हैं और बॉडी के फ्लाइट एंड फाइट रिस्पॉन्स को बार-बार एक्टिव कर देते हैं, जिसके चलते हृदय की गति बढ़ने लग जाती है, समस्या पैदा होती है। और यह जो पैदा होने वाली समस्या है एक इंसान के लिए बहुत अधिक परेशानी का कारण बनती है। जब बार-बार दिल की धड़कन तेज होने लगती है, इंसान बैठा हुआ है, कुछ सोच रहा है, किसी से बातचीत कर रहा है और अचानक कोई थॉट मन में आता है और हृदय की धड़कन बढ़ने लग जाती है।
उसे पता है कि आसपास सब कुछ सामान्य है, उसे पता है कि आसपास कोई भी खतरा नहीं है, परंतु फिर भी वह अपने अंदर बेचैनी को महसूस कर रहा है, फिर भी वह अपने अंदर बढ़े हुई हृदय की गति को महसूस कर रहा है। और जब यह प्रक्रिया बार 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 होने लगती है तो आप स्वयं विचार करिए दोस्तों कि कोई इंसान बैठा हुआ है और उसके हृदय की गति बढ़ जाती है, किसी से बातचीत कर रहा है और उसके हृदय की गति बढ़ जाती है, तो धीमे धीमे करके स्वाभाविक सी बात है कि हृदय की गति बढ़ने की स्थिति में मन में यह डर तो पैदा होगा ही कि कहीं उसे heart attack ना आ जाए, क्योंकि हृदय की गति का बढ़ना अच्छा संकेत नहीं है। उसे यह बात पता है कि हृदय की गति बहुत अधिक बढ़ जाने से heart attack आने जैसी स्थितियाँ बन जाती हैं। इसलिए मन में धीमे धीमे करके यह बात घर कर जाती है कि हृदय की गति बिल्कुल भी नहीं बढ़नी चाहिए। और जब हृदय की गति बिल्कुल भी नहीं बढ़नी चाहिए, यह विचार बहुत गहराई तक उतर जाता है, तो हृदय की गति के बढ़ने पर किसी भी प्रकार की थोड़ी सी भी असहजता लगने पर मन में डर का स्तर बढ़ने लगता है। और धीमे धीमे करके जब एक इंसान बार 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 सिर्फ अपने हृदय के ही बारे में सोचने लगता है, तो उसके दिमाग में हृदय के अलावा कोई दूसरा विचार बचता ही नहीं है। उसके मन में यही डर बना रहता है कि उसके हृदय की गति सामान्य चलनी चाहिए। इस तरीके से एक इंसान के अंदर heart attack का डर बहुत अधिक बढ़ जाता है, जिस डर से उसे खुद को बचाने में बहुत अधिक कठिनाई का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, अगर आप भी anxiety की समस्या का सामना कर रहे हैं और आपको heart attack का डर सताता है, आप कई जगहों पे समाधान के लिए प्रयास कर चुके हैं, परंतु उसके बावजूद भी आपकी इस समस्या का कोई भी हल नहीं निकल पाया है, तो आप ऑनलाइन Mental health counselling के लिए संपर्क कर सकते हैं। अपना ख्याल रखें। अगले वीडियो में किसी नए विषय के साथ आप सभी से फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।